हेलो बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि सब अच्छे से होंगे और अच्छे से पढ़ भी रहे होंगे। तो बच्चों, जैसे कि हम सबको पता है, क्लास थर्ड के हम चैप्टर नंबर टेन को पढ़ रहे हैं। चैप्टर नंबर टेन का नाम है साउंड। तो इससे पहले वीडियो में हमने क्या किया था, इस चैप्टर के वर्क का थर्ड पार्ट किया था, जो मैच the columns था वो हमने किया था। आज हम देखेंगे पेज नंबर एटी सिक्स पे इसके दूसरे वर्क्स हैं। फोर पार्ट को हम आज देखेंगे। पेज नंबर एटी सिक्स पे आप लोग देखिए, यहाँ पे फोर्थ पार्ट में क्या लिखा है, look at the pictures given below, which of them produce pleasant and unpleasant noise, write down pleasant और unpleasant below each of them. क्या करना है, पिक्चर्स को अच्छे से देखना है, उसके बाद हमें जानना है कि ये कौन से प्लेजेंट नॉइस है या अनप्लेजेंट नॉइस है। अगर प्लेजेंट है तो नीचे इस लाइन में क्या लिखना है, प्लेजेंट लिखना है। अगर अनप्लेजेंट है तो अनप्लेजेंट लिखना है। तो बच्चों, हमने ये लाइव क्लास में भी पढ़ा था। क्या होता है, ये क्या कर रहा है, एक मैन यहाँ पे डोर नॉक कर रहा है, तो ये क्या है, एक अनप्लेजेंट साउंड है। ये क्या है, मशीन की आवाज़ यहाँ पे दिखा दिखा रहा है, तो ये क्या है, एक अनप्लेजेंट साउंड है। यहाँ पे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की साउंड है, तो ये क्या है, एक प्लेजेंट साउंड है। और यहाँ पे क्या कर रहा है, दो चीज़ों की रगड़ने की आवाज़ हो रहा है, निकल रहा है, तो यहाँ पे क्या लिखना है, फिर से अनप्लेजेंट लिखना है। ठीक है बच्चों, उसके बाद है fifth part, answer in brief, in question के आंसर्स लिखना है। Name three sounds we can make without using our voice box. तीन साउंड्स के नाम लिखना है जो वॉइस बॉक्स को यूज़ किए बगैर निकलता है। तो इसके आंसर में हम क्या लिखेंगे, ए पार्ट का आंसर है sounds when we knock the door, जब हम दरवाज़ा को नॉक करते हैं तो उस वक्त जो साउंड निकलते हैं उसमें हम अपने वॉइस बॉक्स को यूज़ नहीं करते हैं। दूसरा साउंड ऑफ मशीन्स, मशीन्स की आवाज़ जो आते हैं हमें सिर्फ हाथों से चलाना होता है, बाकी वॉइस बॉक्स का यूज़ करना नहीं होता है। तो यहाँ पे sound of machines. Sound of musical instruments, musical instruments का भी क्या होता है, हम सिर्फ हाथों से उसका यूज़ करता है, हमें अपने वॉइस बॉक्स को यूज़ करना नहीं पड़ता है। ठीक है बच्चों, तो ये है ए पार्ट का आंसर, यहाँ से यहाँ तक है ए पार्ट का आंसर। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है, what is noise, noise क्या होता है। तो इसके आंसर में हम क्या लिखेंगे, a loud sound is called noise. जो लाउड साउंड होता है उसको हम नॉइस कहते हैं, शोर कहते हैं।
उसके बाद है C part what is the name given to the sound made by a dog sheep and tiger हाँ जो डॉग शीप और टाइगर होते हैं, वो जो आवाज़ निकालते हैं, उनकी साउंड्स को क्या नाम दिया है? उनकी साउंड्स को क्या नाम दिया है? तो आंसर में हम लिखेंगे बार्क डॉग के जो साउंड को हम क्या कहते हैं? बार्क कहते हैं। शीप के हम ब्ली कहते हैं और टाइगर के साउंड को हम क्या कहते हैं? रॉर कहते हैं। तो क्या है ये सी पार्ट का आंसर है? आपको सिर्फ बार्क ब्लीट एंड रॉर कहना है। ठीक है बच्चों, यही तीनों ही, ये तीनों ही लिखना है। तो ये था हमारा सी पार्ट का आंसर। ठीक है बच्चों तो बाकी आंसर द क्वेश्चन जो सिक्स पार्ट है, इंशाल्लाह हम ये नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आप लोग इसी, यही तक कॉपी पे अच्छे से नोट कर लेना और साथ साथ लर्न भी करते रहना। ठीक है बच्चों तो आज हम यही तक देखेंगे। अल्लाह हाफिज़।